Ravindra Soni health and wellness में आपका स्वागत है। इस अपडेट में हम चर्चा करेंगे AIIMS Bhopal में आईएसएन साक्ष्य संश्लेषण और मेटा विश्लेषण पर आज से आरंभ हुई दो दिवसीय कार्यशाला के बारे में। इस कार्यशाला का उद्घाटन AIIMS Bhopal के कार्यपालक निदेशक प्रोफेसर doctor अजय सिंह ने किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि इस कार्यशाला द्वारा चिकित्सा के क्षेत्र में किए गए विभिन्न शोध के द्वारा निकले हुए निष्कर्षों के विश्लेषण के बाद जो परिणाम निकलेगा उससे लोगों का इलाज करने में काफ़ी लाभ होगा। प्रोफेसर सिंह ने इस क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए AIIMS Bhopal में अनुसंधान सेल द्वारा इस क्षेत्र में किए जा रहे प्रयासों की चर्चा करते हुए कहा कि साक्ष्य आधारित चिकित्सा आज के समय की आवश्यकता है, जो स्वास्थ्य देखभाल परिणामों को बेहतर बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। उद्घाटन सत्र में वर्चुअल रूप से शामिल एम्स ऋषिकेश की कार्यपालक निदेशक प्रोफेसर doctor मीनू सिंह ने पिछले दो दशकों में व्यवस्थित समीक्षाओं, मेटा विश्लेषण के बढ़ते हुए महत्व पर जोर दिया। उन्होंने डॉक्टरों के लिए समकालीन चिकित्सा प्रगति के साथ तालमेल बिठाते हुए अपने अभ्यास में इन पद्धतियों का प्रभावी ढंग से लाभ उठाने की अनिवार्यता पर जोर दिया। उद्घाटन से पूर्व बाल्य शिक्षा विभाग की प्रमुख प्रोफेसर doctor शिखा मलिक ने अपने भाषण में बाल चिकित्सा विभाग द्वारा जल्द ही शुरू किए जाने वाले नए पाठ्यक्रमों की चर्चा करते हुए प्रोफेसर doctor अजय सिंह द्वारा प्रदान किए गए समर्थन और प्रेरणा के लिए आभार व्यक्त किया, जो संस्थान में बढ़ती शोध गतिविधियों को प्रेरित करेगा। कार्यशाला का आयोजन इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ नेफ्रोलॉजी के सहयोग से AIIMS Bhopal के बाल रोग विभाग द्वारा किया जा रहा है। चिकित्सा के क्षेत्र में नित नए नवाचारों के बीच साक्ष्य संश्लेषण और मेटा विश्लेषण चिकित्सकों के लिए एक आवश्यक साधन के रूप में उभरे हैं, जो चिकित्सा साहित्य के विशाल विस्तार को नेविगेट करने और साक्ष्य आधारित नैदानिक निर्णय लेने में सहायक होते हैं। इस कार्यशाला में AIIMS Bhopal और राज्य के विभिन्न मेडिकल कॉलेजों के प्रतिनिधियों के अतिरिक्त अन्य राज्यों के चिकित्सा विशेषज्ञ भी भाग ले रहे हैं।